जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अध्ययन केंद्र चैनल पर। इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं एसपीडी का जो 5500 प्लस वन लाइनर से एक बुक आया है करंट अफेयर का वार्षिकांक, वो पढ़ रहे हैं, जिसमें आपका पहला पार्ट आया जिसमें कि हमने कौन क्या है वो पढ़ लिया। दूसरा पार्ट आया जिसमें कि हमने पढ़ा कि जनवरी से लेकर दिसंबर तक जो भी करंट अफेयर है वन लाइनर के फॉर्म में वो पढ़ लिया। अब ये तीसरा पार्ट है जिसमें हम पढ़ रहे हैं कि जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक था 2020 में वो, और जो अब आगामी कोई इवेंट होने वाला है, गेम या फिर कोई मीटिंग कहाँ पे हुआ, वो सब पढ़ेंगे हम इस पार्ट में, पार्ट थ्री में। और पार्ट फोर जो आएगा उसमें इसी बुक में पाँच से छः सेट दिया गया है NTPC और ग्रुप डी के रिगार्डिंग, तो उसको हम थोड़ा कंप्लीट कर लेंगे। ओके, तो बने रहिएगा। जो भी देखो इंपॉर्टेंट जो इसमें टॉपिक दिया गया है, आपको कुछ लगेगा कि इंपॉर्टेंट है, कुछ लगेगा नहीं इंपॉर्टेंट है, पर पूरा देखना, क्योंकि क्वेश्चन अब जो आ रहा है ना थोड़ा टफ आ रहा है, तो आपको पूरा बारीकी से समझ के जाना पड़ेगा। तो पहला हमारा है अभी धारा 370 और 35 से जो भी इसका परीक्षा उपयोगी तथ्य है वो करेंगे। प्रत्येक वीडियो में कम से कम कोशिश करेंगे चार पेज कंप्लीट हो, यानी कम से कम चार टॉपिक आपका कंप्लीट होगा। तो ये नहीं करना कि पहला टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है तो स्किप कर देते हैं, ऐसा गलती नहीं करना। देखो पहले यहाँ पे दिया गया धारा 370 जो है इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर राज्य को भारत में अन्य राज्यों के मुकाबले विशेष अधिकार दिया गया था, जिसे संविधान के भाग 21 के तहत दर्जा, मतलब भाग 21 के तहत ये अनुच्छेद 370 आता था। धारा 370 को भारतीय संविधान के पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और जम्मू कश्मीर के महाराजा हरि सिंह के मध्य हुए समझौते के बाद जोड़ा गया था। धारा 370 को 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को लागू किया गया था। ये धारा 370 जो है कब लागू हुआ था? 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को। धारा 370 के मुताबिक भारतीय संविधान जम्मू कश्मीर के मामले में सिर्फ तीन क्षेत्र, कौन-कौन सा? तो रक्षा, विदेश मामला और संचार, इसको लेकर जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी वो कानून बना सकती थी। इसके अलावा किसी कानून को लागू करने के लिए राज्य सरकार से मंजूरी लेना पड़ता था। ये तीन क्षेत्र आपके लिए इंपॉर्टेंट है, रक्षा, विदेश मामला और संचार। अब ये तो हो गया 370 कंप्लीट हो गया। अब आगे दिया गया आर्टिकल 35 ए। तो अनुच्छेद 35 ए संविधान में शामिल प्रावधान था जो जम्मू और कश्मीर विधानमंडल को यह अधिकार प्रदान करता था कि वह यह तय करे कि जम्मू और कश्मीर का अस्थायी निवासी कौन है और किसे सार्वजनिक क्षेत्र की नौकरियों में विशेष आरक्षण दिया जाएगा, किसे संपत्ति खरीदने का अधिकार होगा, किसे जम्मू एंड कश्मीर विधानसभा चुनाव में वोट डालने का अधिकार होगा। आर्टिकल 35 ए को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा एक आदेश पारित कर 14 मई उन्नीस सौ चौवन को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। अनुच्छेद 35 से कब जोड़ा गया था? तो 14 मई उन्नीस सौ चौवन।
में। अस्थायी निवासी या नागरिक वह व्यक्ति था उस टाइम का जो 14 मई उन्नीस सौ चौवन को राज्य का नागरिक रहा हो या फिर उससे 10 साल पहले राज्य में रह रहा हो और वहाँ का संपत्ति उसे हासिल हो, तो वो क्या आएगा, जम्मू कश्मीर का उस टाइम में नागरिक था। अब आगे दिया गया है धारा 370 तथा 35 से जो खत्म हुआ उसके बारे में कुछ तथ्य दिया गया है। 11 अगस्त 2019 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को मंजूरी मिलने के बाद सरकार ने जम्मू कश्मीर राज्य का विशेष दर्जा समाप्त कर धारा 370 और 35 ए को हटा दिया। कब हटा? 11 अगस्त 2019। और उस टाइम में जो जम्मू कश्मीर के ये राज्यपाल थे वो कौन थे? लालजी टंडन, लालजी टंडन थे। और ये रामनाथ कोविंद उस टाइम में प्रेसिडेंट थे। सॉरी, लालजी टंडन नहीं होंगे, सत्यपाल मलिक होंगे, ठीक ना, क्योंकि बिहार से वो थे और फिर सत्यपाल मलिक। फिर से इसको रिपीट कर देता हूँ, जिस टाइम 370 और 35 से हटा उस टाइम में जम्मू कश्मीर का राज्यपाल कौन था? सत्यपाल मलिक। सत्यपाल मलिक, गलती नहीं करना, ठीक ना, सत्यपाल मलिक, सत्यपाल मलिक, रिपीट कर दे रहा हूँ। जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाने के बाद भी धारा 370 के तीन खंडों में से खंड एक अभी भी लागू है। धारा 370 हटाने के लिए जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 219 को सर्वप्रथम गृह मंत्री अमित शाह ने 5 अगस्त 2019 को राज्यसभा में पेश किया, जहां विधेयक के पक्ष में 125 और विपक्ष में 61 वोट पड़े थे। जबकि लोकसभा में जो 6 अगस्त 2019 को पेश हुआ, पक्ष में 370 और विपक्ष में 70 वोट पड़े, मतलब ये बिल क्या हो गया, पास हो गया। जब जम्मू कश्मीर, मतलब अब जम्मू कश्मीर दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में 31 अक्टूबर 2019 को अस्तित्व में आया। ये डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख कब अस्तित्व में आया, 31 अक्टूबर 2019 को आया। धारा 370 हटाने के समय जम्मू कश्मीर के राज्यपाल कौन थे? सत्यपाल मलिक। यहाँ लिखा भी गया है उस टाइम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, कभी भी पूछा जाएगा ये कि धारा 370 जब हटा था जम्मू कश्मीर में उस टाइम में वहाँ का राज्यपाल कौन था, तो सत्यपाल मलिक, सत्यपाल मलिक। आगे अब दिया गया है केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर व लद्दाख। तो 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 प्रस्तुत किया गया, जिसके तहत जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख को दो केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया। 9 अगस्त 2019 को यह विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति के पश्चात अधिनियम बन गया, मतलब ये कानून बन गया, एक्ट बन गया। 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य भारत के दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर ये दो सौ उनचालीस ए के अनुसार और लद्दाख अनुच्छेद दो सौ उनचालीस के अनुसार के रूप में विधिवत अस्तित्व में आया। ये 31 अक्टूबर 2019, थोड़ा याद रखना।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन बने? गिरीश चंद्र मुर्मू। और लद्दाख के उप राज्यपाल कौन बने? राधा कृष्ण माथुर। जम्मू कश्मीर के गिरीश चंद्र मुर्मू और लद्दाख के राधा कृष्ण माथुर। वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर है और शीतकालीन राजधानी जम्मू है, जबकि लद्दाख की राजधानी कहाँ पे है? लेह है। जम्मू कश्मीर को विधानसभा के साथ केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। जम्मू कश्मीर को विधानसभा के साथ केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है। अब जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होगा, जो पहले छः वर्ष का होता था, अब ये क्या होगा? पाँच वर्ष का होगा। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर विधानसभा के कुल 114 सीटें होगी, जिसमें 24 सीटें पाक अधिकृत कश्मीर जो पीओके है के लिए रिक्त रहेगी और 90 सीटों पर क्या होगा? चुनाव होगा। अब जम्मू कश्मीर से लोकसभा की पाँच सीटें और राज्यसभा की चार सीटें होगी। लद्दाख से एक सीट लोकसभा के लिए होगी। वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में कुल 22 डिस्ट्रिक्ट हैं। जो जम्मू कश्मीर है उसमें कितने हैं? 22 डिस्ट्रिक्ट हैं। आगे अब कुछ और परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य दिया गया है, जैसे कि राज्य के रूप में जम्मू कश्मीर का स्थापना कब हुआ था? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस। जम्मू कश्मीर के अनुच्छेद 370 लागू कब हुआ था? तो 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास। अनुच्छेद 370 का मसौदा तैयार किसने किया था? गोपाल स्वामी अयंगर ने। वेरी इंपॉर्टेंट है ये, गोपाल स्वामी अयंगर। जम्मू कश्मीर की धारा पैंतीस ए को लागू किया गया था 14 मई उन्नीस सौ चौवन को। 14 मई उन्नीस सौ चौवन। जम्मू कश्मीर का संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन। 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को जम्मू कश्मीर का संविधान लागू हुआ था। वर्तमान में विशेष दर्जा प्राप्त राज्यों की कुल संख्या 10 है। 10 ऐसा राज्य जिसको विशेष दर्जा प्राप्त है वो राज्यों की संख्या 10 है। जम्मू कश्मीर का विशेष राज्य का दर्जा समाप्त 5 अगस्त 2019 को होगा। 5 अगस्त 2019 को होगा। जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के रूप में आधिकारिक रूप से अस्तित्व में आया 31 अक्टूबर 2019 को। 31 अक्टूबर 2019। अनुच्छेद 370 संबंधित था तो संविधान के भाग 21 से, भाग 21 में था अनुच्छेद 370 के बारे में। पहले जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल 6 वर्ष का होता था, अब कितने वर्ष का होगा? 5 वर्ष का होगा।
अब आगे जो पेज है, मतलब टॉपिक है, वो दिया गया नवगठित जांच समितियां एवं आयोग, नवगठित जांच समिति और आयोग के बारे में दिया गया है। तो पहला यहाँ पे है नवगठित जांच समितियां, जिसमें दिया गया अजय भल्ला समिति। अजय भल्ला समिति है भारत आने वाले चीनी निवेशों की परीक्षण हेतु बनाया गया अजय भल्ला समिति। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के चयनकर्ता के अध्यक्ष कौन है? मुकुंदकम शर्मा, मुकुंदकम शर्मा। डॉक्टर बी एस चौहान समिति विकास दुबे प्रकरण के न्यायिक जांच हेतु बनाया गया। ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम सुधार समिति के अध्यक्ष कौन है? राजेश भूषण, राजेश भूषण। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 आया उसके अध्यक्ष थे doctor K Kasturi Rangan, doctor K Kasturi Rangan. EGOM जो मंत्रियों का समूह है गठित किया गया, वह है आयुध निर्माण बोर्ड के निगामीकरण के निगरानी हेतु, जिसके अध्यक्ष राजनाथ सिंह को बनाया गया। एस सी एल दास समिति, यह है असम में ऑयल इंडिया लिमिटेड के एक कुएं में जो विस्फोट हुआ था उसकी जांच के लिए बनाया गया एल सी एल समिति, सॉरी ये एस सी एल समिति था। के वी कामत समिति काफ़ी इंपोर्टेंट है, कोविड नाइन्टीन संबंधित तनावग्रस्त परिसंपत्तियों के समाधान के लिए वित्तीय मापदंडों का सुझाव देने हेतु बनाया गया था के वी कामत समिति। राष्ट्रीय जल नीति समिति, राष्ट्रीय जल नीति मसौदा तैयार करने हेतु बनाया गया था, जिसके अध्यक्ष कौन थे? मिहिर शाह, मिहिर शाह। सुरजीत भल्ला समिति व्यापार वाणिज्य से संबंधित नीति निर्माण हेतु है सुरजीत भल्ला समिति। अमिताभ कांत समिति ट्रेनों का प्राइवेटाइजेशन जो होगा उसके लिए बनाया गया था अमिताभ कांत समिति। किरण रिजिजू समिति 2020 व 2024 में ओलंपिक की तैयारी हेतु जो समिति बनाया गया उसके अध्यक्ष कौन थे? किरण रिजिजू, और इसकी समिति का नाम किरण रिजिजू समिति। देवेंद्र फडणवीस समिति कृषि अर्थव्यवस्था में सुधार हेतु बनाया गया था। सुरेश माथुर समिति, सुरेश माथुर समिति, देखो जो नाम है ना वही उसके अध्यक्ष है, ओके। सूक्ष्म बीमा पर नियामक ढांचा की समीक्षा हेतु बनाया गया था सुरेश माथुर समिति। गौतम रे समिति जीएसटी को सरल बनाने के लिए बनाया गया था गौतम रे समिति। चुनाव आयोग द्वारा जनप्रतिनिधित्व कानून के पुनरीक्षण हेतु बनाया गया था उमेश सिन्हा समिति, उमेश सिन्हा समिति। जैस्मिन शाह समिति दिल्ली सरकार द्वारा उच्च शिक्षा में सुधार हेतु बनाया गया जैस्मिन शाह समिति। संजय भूसरेड्डी समिति उत्तर प्रदेश में सहायक शिक्षा भर्ती की जांच के लिए बनाया गया संजय भूसरेड्डी समिति।
सी के मिश्रा समिति ताजमहल के आसपास औद्योगिक प्रदूषण से निपटने के लिए सी के मिश्रा समिति। ढींगरा समिति उन्नीस सौ चौरासी में जो सिख दंगा हुआ था उसकी जांच के लिए बना ढींगरा समिति, जिसके अध्यक्ष हैं शिव नारायण ढींगरा, शिव नारायण ढींगरा। अमिताभ कांत समिति ट्रेनों के निजीकरण से रिपीटेड हो गया ये तो। वाई एच मालेगांव समिति सूक्ष्म ऋण धोखाधड़ी के निगरानी हेतु बनाया गया वाई एच मालेगांव समिति। जॉर्ज कुरियन समिति आठ राज्यों में हिंदुओं को अल्पसंख्यक समुदाय का दर्जा देने हेतु जॉर्ज कुरियन समिति बनाया गया। मूल्य स्थिरीकृत फंड प्याज की खरीद से संबंधित है, जिसके अध्यक्ष कौन है? अविनाश श्रीवास्तव। कृष्णा नदी प्रबंधन बोर्ड, जिसमें आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के जल बंटवारे हेतु था, जिसके अध्यक्ष थे ए के बजाज, ए के बजाज। प्रश्न यहाँ से ये भी आ जाएगा, कृष्णा नदी को लेके किन दो राज्यों में विवाद चलता है, तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। आगे दिया गया है उर्जित पटेल समिति, तो वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद हेतु बनाया गया उर्जित पटेल समिति। नई हज नीति 2018-22 में बना नई हज नीति के संशोधन हेतु, इसके अध्यक्ष कौन थे? अफजल अमानुल्लाह। आगे अब दिया गया अन्य कुछ महत्वपूर्ण समिति। देखो ऊपर जो पढ़े ना वो बहुत इंपॉर्टेंट था, आगे वाला भी इंपॉर्टेंट है, पर हाँ इंपॉर्टेंट ही है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट है। देखो अभी गोईपोरिया समिति, यह है बैंकिंग सेवा सुधार के लिए। सुखमय चक्रवर्ती समिति मौद्रिक प्रणाली पर पुनर्विचार हेतु। रघुराम राजन समिति वित्तीय क्षेत्र में सुधार हेतु रघुराम राजन समिति। सुंदर राजन समिति खनिज तेल में सुधार हेतु, सुंदर राजन समिति खनिज तेल में सुधार हेतु। रेखी समिति अप्रत्यक्ष कर से संबंधित है, रेखी समिति। वांचू समिति प्रत्यक्ष कर से संबंधित है, वांचू समिति। मीरा सेठ समिति वेरी इंपॉर्टेंट है, हथकरघा के विकास से। ये थोड़ा स्टेटिक को लिया गया है और ये जो पूरा था ना इसे भी पढ़े वो करंट वाला था, ये थोड़ा पुराना है। तो मीरा सेठ समिति काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हथकरघा से विकास से था। भंडारी समिति क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के पुनर्संरचना के लिए भंडारी समिति। महालनोबिस समिति राष्ट्रीय आय से संबंधित था। आबिद हुसैन समिति लघु उद्योग से, आबिद हुसैन समिति लघु उद्योग से। गाडगिल समिति पश्चिमी घाट के संरक्षण से, वेरी इंपॉर्टेंट है ये सब तो। गाडगिल समिति पश्चिमी घाट के संरक्षण हेतु। स्वामीनाथन समिति जनसंख्या नीति से संबंधित था। जानकी रमन समिति प्रतिभूति घोटाला से, प्रतिभूति घोटाला से जानकी रमन समिति रिलेटेड था। दंतेवाड़ा, दंतेवाड़ा समिति यह है बेरोजगारी के अनुमान से, बेरोजगारी के अनुमान से। महाजन समिति चीनी उद्योग से, महाजन समिति चीनी उद्योग से। सत्यम समिति वस्त्र नीति, सत्यम समिति वस्त्र नीति से। सुरेश तेंदुलकर समिति गरीब रेखा के आंकलन हेतु, गरीबी रेखा के आंकलन के लिए सुरेश तेंदुलकर समिति बनाया गया था। बलवंत राय मेहता समिति पंचायती राज से।
बलवंत राय मेहता समिति पंचायती राज से। शिवरामन समिति नाबार्ड की स्थापना के लिए, नाबार्ड की स्थापना के लिए शिवरामन समिति। के संथानम समिति सीबीआई की स्थापना से, के संथानम समिति सीबीआई की स्थापना से रिलेटेड था। राजा चेलैया समिति कर सुधार से, राजा चेलैया समिति कर सुधार से। ज्ञान प्रकाश समिति चीनी घोटाला से, ज्ञान प्रकाश समिति चीनी घोटाला से। केलकर समिति कर संरचना सुधार से, केलकर समिति कर संरचना सुधार से। हनुमंत राव समिति उर्वरक से, हनुमंत राव समिति उर्वरक से। हंटर आयोग ये संबंधित है जलियांवाला बाग कांड से, जलियांवाला बाग कांड से। लिब्राहन आयोग यह है बाबरी मस्जिद से, लिब्राहन आयोग बाबरी मस्जिद से। श्री कृष्ण आयोग मुंबई दंगा से, श्री कृष्ण आयोग मुंबई दंगा से। नानावटी आयोग गोधरा कांड से, नानावती आयोग गोधरा कांड से। जैन आयोग राजीव गांधी हत्याकांड से, जैन आयोग राजीव गांधी हत्याकांड से। ठक्कर आयोग इंदिरा गांधी हत्याकांड से, ठक्कर आयोग इंदिरा गांधी हत्याकांड से। सरकरिया आयोग केंद्र राज्य संबंध से, केंद्र राज्य संबंध। मंडल आयोग पिछड़ी जाति के लिए सीटों का आरक्षण मंडल आयोग और कोठारी आयोग शैक्षणिक सुधार से संबंधित था। अब आगे जो हमारा टॉपिक है वो है अंतर्राष्ट्रीय संगठन या संस्थान एक दृष्टि में, मतलब इसका स्थापना कब हुआ, इसका मुख्यालय कहाँ पे है, अध्यक्ष और सचिवालय और इसके सदस्य कितने हैं। तो इसमें आपको सारे फैक्ट को अच्छे से याद करना पड़ेगा। तो चलो इसको स्टार्ट करते हैं। इसीलिए मैं कह रहा था कि वीडियो को ना बीच में पॉज नहीं करना, जो इससे पहले छोड़ के चले गए होंगे उनको ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बच गया होगा। NTPC के हर सेट में इससे एक प्रश्न आ रहा है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पेज है, ध्यान से देखिएगा इसको। और जो याद करने में जैसे देखो बहुत तो आसानी है, जिसको याद करने में दिक्कत होना उसको कॉपी पे लिख लेना, ये बार बार देखोगे तो याद हो जाएगा। थोड़ा समझ लो, बहुत पहले मैं बताया था कि जो इंटरनेशनल से स्टार्ट होना, इंटरनेशनल या वर्ल्ड से स्टार्ट होना, उसका हेडक्वार्टर होगा जेनेवा। इंटरनेशनल और वर्ल्ड से स्टार्ट होगा उसका हेडक्वार्टर कहाँ होगा, जेनेवा। एक, एक मतलब उसका एक्सेप्शन है कि जो मेरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है ना, इंटरनेशनल मेरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, उसका हेडक्वार्टर लंदन में है, नहीं तो जो भी इंटरनेशनल और वर्ल्ड से स्टार्ट है उसका हेडक्वार्टर जेनेवा होगा। चलो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन स्थापना 1919 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा में देखने को मिलेगा और इसके जो वर्तमान महासचिव हैं वो है गै राइडर, गै राइडर। वर्तमान में सदस्य इसमें एक सौ पचासी है, एक सौ पचासी। इंटरपोल, इंटरपोल का स्थापना हुआ 1923 में। इंटरपोल का स्थापना 1923 में। लियोन्स, फ्रांस का जगह है लियोन्स, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। और Jim Yong Yang, Jim Yong Yang इसके हैं अध्यक्ष। एक सौ बिरानवे नंबर का ये स्थान है इसका।
राष्ट्रमंडल, राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ जो होता है इसका हेडक्वार्टर लंदन में है, स्थापना 1926 में हुआ था और इसका पेट्रिया स्कॉटलैंड में इसके मतलब ये अध्यक्ष हैं अभी, महानिदेशक जिसको कहते हैं, पेट्रियस स्कॉटलैंड। चौवन देश हैं इसमें, सबसे लास्ट देश बना है मालदीव। संयुक्त राष्ट्र संघ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में, अमेरिका। स्थापना हुआ था 1945 में, 1945 में। एंटोनियो गुतेरस इसके जो है महासचिव है। एक सौ तिरानवे देश है, लास्ट देश इसका दक्षिण सूडान है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर जो भी पैसा वाला होगा ना, फंडिंग वाला, उसका है वाशिंगटन, ठीक ना। तो जैसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है तो वाशिंगटन डीसी 1945 में इसका स्थापना हुआ और इसके जो जॉर्जिएवा है, क्रिस्टालिना जॉर्जिवा, 190 देश हैं इसमें। वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक का देखो एग्जाम में आपको ना 1944 टिक करना है, गूगल पे भी 1944 ही दिया गया है, बहुत सारे बुक में 1945 होता है पर एग्जाम में गलती कर देगा आपको, 1944 पे टिक करना। वाशिंगटन डीसी इसका हेडक्वार्टर है और डेविस मलपास जो है, डेविड मलपास इसके अध्यक्ष हैं। एक सौ नवासी देश है, लास्ट देश इसका नौरू है, नौरू। खाद्य और कृषि संगठन जो फूड से रिलेटेड होगा ना, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? रोम है, फूड का रोम, फूड वाले का रोम, ओके। स्थापना इसका 1945 में हुआ और इसके अध्यक्ष कौन है? क्यू डोंगयू, क्यू डोंगयू, और स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इसका हेडक्वार्टर द हेग नीदरलैंड की राजधानी में है और ये स्थापना हुआ 1945 में। इसके जो है अब्दुल कावी अहमद यूसुफ इसके अभी अध्यक्ष हैं या महासचिव है। उन्नीस सौ चौरानवे देश हैं इसमें जुड़े हुए। यूनेस्को, यूनेस्को का headquarter Paris, UNESCO Paris France. देखो यूनेस्को में फ्रांस में एक तो हो गया जो भी इन्वायरमेंट से रिलेटेड होगा, एजुकेशन से रिलेटेड होगा, इस सब का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में आपको देखने को मिलेगा। तो यूनेस्को का पेरिस फ्रांस में 1946 में इसका स्थापना हुआ और ऑद्रे एजेले जो है इसके वो अध्यक्ष है। एक सौ तिरानवे इसमें कंट्री मतलब मेंबर हैं इसके। आगे आपका यूनिसेफ, यूनिसेफ ये हो गया न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क 1946 इसमें मेंबर है, सॉरी स्थापना हुआ था और इसके हेनरिटा एच फोर इसके अध्यक्ष हैं, एक सौ नब्बे मेंबर है। ये प्रश्न जो है ना 29 दिसंबर को एग्जाम हुआ उसी में पूछा गया था, ये पहला प्रश्न आ गया था इस सबसे, यूनिसेफ के अध्यक्ष कौन है, तो हेनरिटा एच फोर याद रखो, फोर, ठीक ना, एक सौ नब्बे मेंबर है इसमें। W H O World Health Organization, इसका हेडक्वार्टर जेनेवा हो जाएगा, वर्ल्ड से स्टार्ट है। टेड्रोस अधानोम इसके अध्यक्ष है और स्थापना 1948 में हुआ था, एक सौ चौरानवे मेंबर है। अब है ओ ई सी डी, आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन, इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है, 1948 मेंबर है और इसके एंजेले गुर्गिया इसके ये अध्यक्ष हैं। अब इससे आगे जो है ना कितना मेंबर है वो पूछा नहीं जाएगा आप लोगों से, ठीक ना, तो वो हम नहीं पढ़ेंगे। नाटो, नाटो का जो हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स है, स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। इसके जो ये सब पूछा नहीं जाएगा अब आगे जो है, लेकिन पढ़ना जरूरी है, क्या पता पूछ ले। तो जेंस स्टोल्टेनबर्ग, आगे uni U N H C R संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्च आयुक्त, इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है, उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापना हुआ था, फिलिपो ग्रांडी इसके वो अध्यक्ष हैं। ई यू यूरोपियन यूनियन, इसका जो हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में है, स्थापना उन्नीस सौ अंठावन, very important, Ursula von der Leyen इसके अध्यक्ष हैं। ओपेक, ओपेक का वियना ऑस्ट्रिया में है, 1960 में स्थापना हुआ था और इसके सुनिशी बरकिंदो इसको जो है ये अध्यक्ष हैं। गुट निरपेक्ष मतलब नॉन अलायंस मूवमेंट जो है 1961 में स्थापना हुआ था, हेडक्वार्टर आपको इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में मिलेगा और इब्राहिम अलीयेव इसके अध्यक्ष हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ इकसठ में इसका स्थापना हुआ था, हेडक्वार्टर इसका लंदन यूके में है, कुमी नायडू इसके अभी अध्यक्ष हैं। यूएनसीटीएडी अंकटाड ये जेनेवा में है, उन्नीस सौ चौंसठ में स्थापना हुआ था और मुखिसा कित्युई इसके अध्यक्ष हैं। UNDP United Nation Development Programme, इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा और ये 1965 में इसका स्थापना हुआ था, अचिम स्टेनर इसके अध्यक्ष हैं। एडीबी हेडक्वार्टर मुख्यालय, स्थापना उन्नीस सौ छियासठ, मात्सुंगो आसाकावा वेरी इंपॉर्टेंट है, मात्सुंगो आसाकावा इसके अध्यक्ष हैं। आसियान, इसमें 10 कंट्री आता है, ये भी इंपॉर्टेंट है और इसके अध्यक्ष कौन है? Lim Jock Hoi, headquarter Jakarta Indonesia और उन्नीस सौ सड़सठ में इसका स्थापना हुआ था। एडीबी के एक साल बाद एशियन डेवलपमेंट बैंक का। दक्षिण सार्क स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था, हेडक्वार्टर काठमांडू है और इसाला रूबन बिराकून इसके वो है। इसमें 8 मेंबर कौन कौन से हैं? अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। आठों का नाम याद रखना पड़ेगा आपको। जी फिफ्टीन इसका स्थापना हुआ उन्नीस सौ नवासी में, हेडक्वार्टर जेनेवा है और इसमें 17 विकासशील देशों का संगठन है जी फिफ्टीन। एपेक, एपेक का स्थापना हुआ उन्नीस सौ नवासी में, हेडक्वार्टर सिंगापुर है। नाफ्टा उन्नीस सौ बिरानवे में ये बना था, उन्नीस सौ बिरानवे में। इसमें 3 देश आता है, अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको। जो भी वो देश है ना, मतलब नॉर्थ अमेरिका जो है ना, उसके सारे देश, 3 देश जो मेन है, अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको, वो इसमें आता है। आगे आपका संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद, इसका स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, हेडक्वार्टर जेनेवा है और इसकी जो अध्यक्ष है वो है मिशेल वेचलेट, चिली की है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, इसका स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ, हेडक्वार्टर जेनेवा में है, रॉबर्टो आजीवेदो इसके अध्यक्ष है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। एस एम, एस एम का स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था, इक्यावन राष्ट्र है इसमें। बिम्स्टेक वेरी इंपॉर्टेंट है अभी, बिम्स्टेक उन्नीस सौ संतानवे में हुआ, उन्नीस सौ संतानवे में। महासचिव इसके शहीदुल इस्लाम है और 7 मेंबर है। जो मेंबर इसमें है ना, मतलब सार्क में, उसमें से पाकिस्तान को हटा दो और वो सारे मेंबर हैं। 7 मेंबर कौन कौन से? अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल और श्रीलंका। शंघाई एससीओ, एससीओ शंघाई सहयोग संगठन, इसका स्थापना 2001 में हुआ था और इसके बलामदिर नोरोव है, इसके अध्यक्ष महासचिव, 8 मेंबर है इसमें भी। आईसीसी इंटरनेशनल आपराधिक न्यायालय जो है कोट मतलब इसका हेडक्वार्टर शंघाई में है, चीन में। इसके जो प्रमुख हैं वो है चिली इबो ओसुजू, 124 कंट्री ये मेंबर है इसमें। अफ्रीकन यूनियन 2002 में इसका स्थापना हुआ, अदीस अबाबा जगह है जहाँ हेडक्वार्टर है। और जो अफ्रीका का प्रेसिडेंट होता है ना वही सिरिल रामफोसा इसका अध्यक्ष है अभी। 55 कंट्री इसके अंतर्गत आता है। इब्सा, इब्सा का स्थापना 2004 में हुआ था, इसमें तीन कंट्री आता है, ब्राज़ील, भारत और दक्षिण अफ्रीका। ब्रिक्स, ब्रिक्स 2008 में है, पाँच मेंबर है इसमें, ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। इसका मीटिंग बट मतलब एक लाइन से होता है, अगर पहला ब्राज़ील में हुआ, दूसरा रूस में होगा, फिर इंडिया में होगा, चाइना में होगा और साउथ अफ्रीका में, तो इस प्रकार होता है। अब आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन पूर्ण परिचय, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा इसको, थोड़ा जूम कर लेते हैं। पच्चीसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कोप 25, ये 2019 का मैड्रिड में हुआ था, 2019 का मैड्रिड में, 20 में ये हुआ नहीं, ठीक ना। 21 में ये हुआ, मतलब होगा ग्लासगो यूके में, ग्लासगो यूके में, और 18 का हुआ था, 18 का इंपॉर्टेंट ये नहीं है, ठीक ना। 19 का मैड्रिड और 21 का कहाँ होगा, ग्लासगो यूके में। सम्मेलन का अध्यक्षता चिली ने किया था, चिली ने, और भारतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व जलवायु परिवर्तन प्रकाश जावड़ेकर जो थे वो वहाँ गए हुए थे। आगे बारहवां ब्रिक्स वर्चुअल शिखर सम्मेलन 2020 का, तो ये 17 नवंबर को हुआ था। अध्यक्षता रूस का प्रधानमंत्री व्लादिमीर राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने किया था। इसका विषय काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, global stability, shared security and innovative growth. फिर से रिपीट करते हैं, global stability, shared security and innovative growth. स्थापना ब्रिक का हुआ था 2008 में और इसमें कुल पाँच मेंबर हैं, पहले चार ही था। प्रथम शिखर सम्मेलन रूस के येकाटेरिनबर्ग में 2009 में हुआ था। ओके, ग्यारहवां सम्मेलन ब्राज़ील में ही हुआ था। और फिर इसका तो आसान होता है ना, बी आर आई सी एस ऐसे है ना, तो जैसे ग्यारहवां हुआ ब्राज़ील तो बारहवां रूस में, अब तेरहवां कहाँ होगा, इंडिया में होगा। 2021 में कहाँ होगा, इंडिया में होगा। ओके, आगे छत्तीसवां आसियान वर्चुअल शिखर सम्मेलन 2020 का। वर्चुअल का मतलब ये होता है ना कि डायरेक्ट वहाँ पे मेन प्रेजेंट नहीं हो रहा, ऑनलाइन के थ्रू ऐसा हो रहा है। ओके, तो आयोजन स्थल हनोई में हुआ था 2020 का, वियतनाम में। थीम जो इसका था वो था चॉइसिव एंड रिस्पॉन्सिव आसियान। स्थापना हुआ था 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में, कुल इसमें 10 देश हैं आसियान में। केंद्रीय सचिवालय, इसका हेडक्वार्टर जकार्ता, अभी ऊपर पढ़े थे जकार्ता, इंडोनेशिया की राजधानी में इसका हेडक्वार्टर है। प्रथम शिखर सम्मेलन जो है कंबोडिया में हुआ था नोम पेन्ह में 2002 में। सैंतीसवां सम्मेलन 2020 का हनोई में हुआ और अड़तीसवां या उनचालीसवां होगा ब्रुनेई 2021 का। 2021 में कहाँ होगा आसियान का, ब्रुनेई, और 2020 में कहाँ हुआ हनोई। देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, इसको ध्यान से पढ़ना, ठीक ना, मतलब याद कर लेना। आगे है भारत आर्थिक शिखर सम्मेलन जो तैंतीसवां होगा वो न्यू दिल्ली में हुआ था 2019 का। मुख्य अतिथि इसका बांग्लादेश का प्रधानमंत्री शेख हसीना थी और थीम जो था वो था दक्षिण एशिया की मजबूती, दुनिया पर प्रभाव।
आगे है उन्नीसवां शंघाई सहयोग संगठन 2019 का, ये बिम्स्टेक किर्गिस्तान में हुआ था। स्थापना इसका 2001 में हुआ, कुल आठ मेंबर हैं। अठारहवां सम्मेलन जो अठारह का हुआ था वो किंग्सदाओ में हुआ था और 2020 का सम्मेलन सेंट पीटर्सबर्ग रूस में हुआ। किसका? शंघाई सहयोग संगठन का 2020 वाला सम्मेलन कहाँ हुआ? तो सेंट पीटर्सबर्ग रूस में। अठारहवां गुट निरपेक्ष सम्मेलन 2019 का आयोजक स्थल बाकू है, अजरबैजान। स्थापना 1961 में हुआ, कुल 120 सदस्य हैं। सत्रहवां सम्मेलन पोरलामर वेनेजुएला में है, वेनेजुएला की राजधानी कराकस, जहां 2016 में हुआ था। पैंतालीसवां जी सेवन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये 2019 का बियारिट्स में हुआ था। स्थापना 1975 में हुआ। मुख्य थीम जो था असम, असमानता के खिलाफ लड़ाई। 2020 का कैप डेविड, 2020 का कैप डेविड अमेरिका में हुआ। छियालीसवां शिखर सम्मेलन जी सेवन का। जी ट्वेंटी बहुत इंपॉर्टेंट है, 2020 का कहाँ पे हुआ? रियाद, रियाद बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका जो थीम था realising opportunities of the twenty first century for all. चौदहवां मतलब दो हज़ार उन्नीस वाला हुआ था ओसाका जापान में और इक्कीस में होगा इटली में। फिर से रिपीट करते हैं, जी ट्वेंटी का इस बार का हुआ था, मतलब 2020 में कहाँ हुआ था? रियाद सऊदी अरब में। 2021 का कहाँ होगा? इटली में, इटली में। सोलहवां। पच्चीसवां चौगम यानी राष्ट्रमंडल जो सम्मेलन है वो लंदन में हुआ था। स्थापना पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। कुल इसमें सत्ताईस मेंबर हैं। 2020 का ये रवांडा में हुआ और 2022 का सामोआ में होगा। सामोआ 2022 में, 18 में हुआ था, कहाँ पे? लंदन में हुआ था। आगे अब जो है वो है विश्व आर्थिक मंच का पचासवां वार्षिक सम्मेलन, वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि 50 वर्ष कंप्लीट किया। 2020 का हुआ था दावोस क्वास्कर स्विट्जरलैंड में, जिसका थीम क्या था? Stakeholder for cohesive and sub sustainable world, stakeholders for cohesive and sustainable world. इक्यानवा सम्मेलन जो है 2021 का वो होगा लुंगर्स वांगस्ट्रॉक स्विट्जरलैंड में, और इसका जो थीम होगा 2021 वाले का theme the great reset, the great reset. आगे बिम्स्टेक सम्मेलन जो पांचवा होगा 2020 में, वो होगा कोलंबो श्रीलंका में, हालांकि हो गया। स्थापना इसका उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था, कुल सात मेंबर हैं इसमें। पाकिस्तान को छोड़ दो आसियान में से, ये सार्क में से। चौथा सम्मेलन इसका काठमांडू में हुआ दो हज़ार अठारह में। बीस में कहाँ होगा? कोलंबो में, कोलंबो। अब देखो आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है भारत की जनगणना, ठीक ना, 2011 वाला, तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, एक भी प्रश्न इसे नहीं आया है तो इसको हम इसको स्किप कर देंगे। ओके, लोकसभा चुनाव से भी प्रश्न थोड़ा बहुत आने का चांस है। क्या सब आने का चांस है? तो देखो जो पार्टी है ना इस बार आई सबसे अधिक पार्टी में किसका है? तो बीजेपी का है, 303 सीट है। ओके, यूपीए में सबसे अधिक सीट कांग्रेस का है और बावन सीट है, याद रखिएगा। एनडीए में आता है बीजेपी और उसका सहयोगी, जबकि यूपीए में कौन आता है? कांग्रेस और उसका सहयोगी। ओके, तो ये थोड़ा आपको याद रखना है। महत्वपूर्ण यहाँ पे कुछ तथ्य हैं उसको भी पढ़ लेते हैं।
जैसे कि लोकसभा चुनाव ये सत्रहवां चुनाव था, आयोजित कराया गया सात चरण में। वर्तमान लोकसभा सीट जो है वो 545 है। चुनाव कितने सीटों पर हुआ था? तो 542 सीटों पर। पूर्ण बहुमत के लिए दो सौ बहत्तर सीट। मतदाताओं की कुल संख्या 90 करोड़। कुल मतदाता प्रतिशत सड़सठ दशमलव एक एक प्रतिशत हुआ। मतदाता हेल्पलाइन जो था 1950 था, 1950। पहली बार ईवीएम शामिल होने वाली सुविधा उम्मीदवार की फोटो, उम्मीदवार की फोटो। आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन से संबंधित शिकायत के लिए लॉन्च किया गया ऐप कौन था? जी विजिल। बहुत इंपॉर्टेंट है। जी सी विजिल किससे संबंधित था? तो आप शिकायत कर सकते हो आचार संहिता के रिगार्डिंग। कितने वर्ष बाद एक दल की दूसरी बार पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ? तो अड़तालीस, मतलब अड़तालीस वर्ष बाद। लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र की चुनाव राजदूत किसे बनाया गया था? गौरी सावंत को, गौरी सावंत। लोकसभा चुनाव के लिए जम्मू कश्मीर की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया था? संती दुआ को, सती दुआ को। लोकसभा में नवनिर्वाचित कुल महिला सांसदों की संख्या 78 था, जिसमें 40 भाजपा का, एक कांग्रेस का और 37 अन्य था। 2019 लोकसभा चुनाव में पहला वोट किसने डाला था? तो आईटीबीपी के सुधाकर नटराजन के द्वारा डाला गया था। देश की एकमात्र जिला जहां पूरी मतगणना महिलाओं ने करवाई थी वो था हरदा, मध्य प्रदेश का। आगे दिया गया कोविड नाइन्टीन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, तो इसको हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। वीडियो आपका वही रहेगा, एक वीडियो में चार मतलब पेज होगा, या नहीं तो अगर उसको हम जल्दी में निपटा दिए तो वीडियो कम से कम तीस से पैंतीस मिनट का होगा। ओके, उससे छोटा नहीं करेंगे। तो इससे क्या होगा ना कि आपका जल्दी ये बुक कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि आगे हमको ये सभी पढ़ना है ना, प्रतियोगिता दर्पण हो गया, या फिर कोशिश करेंगे जो स्पीडी का हुए तो पचपन सौ वाला है ना, एक बाईस सौ वाला भी है, उसको भी कोशिश करेंगे कंप्लीट कर देने का। तो जितना हो सके अधिक से अधिक बुक कंप्लीट करेंगे, वो सब डिपेंड करता है आप कितना सपोर्ट कर रहे हो। ओके, तो हम वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।